हेलो दोस्तों, मैं रजनी बंसल आज एक बार फिर से आपके समक्ष उपस्थित हूँ एक बहुत बड़ी अपडेट लेकर। दोस्तों, राजस्थान शिक्षा राज्य एवं अधीनस्थ सेवा नियम 2021 वाले नियमों में प्रावधान करके कुछ नए नियम बनाए हैं। आइए देखते हैं कि कल जारी हुई इस अधिसूचना में क्या नया है। दोस्तों, जैसा कि यहाँ आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये राजपत्र में इनके प्रकाशन की तारीख से प्रवृत्त होंगे, यानी दोस्तों ये सात फरवरी 2024 से ये सभी नियम आगे आने वाली सभी परीक्षाओं में लागू होंगे। दोस्तों, इसमें कुछ इन्होंने सामान्य नियम भी बताए हैं। इसकी पीडीएफ मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगी, आप वहां जाकर इसे पूरा पढ़ सकते हैं। अन्य नियमों में जैसे माध्यमिक शिक्षा के स्थान पर विद्यालय शिक्षा पढ़ा जाएगा। दोस्तों, इसमें जो कुछ खास नियम हैं मैं आपको उन्हीं के बारे में बताऊंगी। दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, शीर्ष समूह ख में प्राध्यापक जीव विज्ञान यानी first grade teacher of biology में 50% सीटें डायरेक्ट रिक्रूटमेंट से होंगी और 50% प्रमोशन से होंगी, और इनमें 50% जो जिनकी भर्ती डायरेक्ट रिक्रूटमेंट से होगी, आइए देखते हैं कि उनकी क्या-क्या योग्यताएं विभाग ने तय की हैं। दोस्तों, इसमें प्राणी विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, सूक्ष्म जीव विज्ञान, जीव प्रौद्योगिकी, जीवन विज्ञान, जैव विज्ञान, इन सभी में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी द्वारा मान्यता प्राप्त पीजी या फिर उसके समक्ष परीक्षा बशर्ते राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई, राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त शिक्षा में डिग्री या डिप्लोमा के साथ उन्होंने स्नातक स्तर पर वनस्पति विज्ञान और प्राणी विज्ञान का अध्ययन किया हो। यानी दोस्तों, मेरे जो मित्र बायोलॉजी से स्कूल लेक्चरर बनना चाहते हैं, उनके पास बीएससी में जूलॉजी प्लस बायोलॉजी दोनों ही सब्जेक्ट होने चाहिए। इसके साथ साथ बीएड भी होना चाहिए और साथ ही साथ दोस्तों एमएससी में से जो ये सारे सब्जेक्ट्स बताए गए हैं उनमें से किसी एक सब्जेक्ट में आपने पीजी किया हुआ हो तभी आपको प्राध्यापक जीव विज्ञान के लिए एलिजिबल माना जाएगा। दोस्तों, इसके अतिरिक्त प्रमोशन वाले मेरे मित्र जो अभी वरिष्ठ अध्यापक के रूप में चयनित हैं और जो फर्स्ट ग्रेड में प्रमोशन चाहते हैं, दोस्तों उनके लिए भी इन्होंने योग्यताएं बताई हैं। उनकी योग्यताओं में है कि उन्होंने प्राणी विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, सूक्ष्म जीव विज्ञान, जीव प्रौद्योगिकी, जीवन विज्ञान अथवा जैव विज्ञान, इनमें से यूजीसी द्वारा मान्यता प्राप्त पीजी या फिर उसी के समतुल्य परीक्षा यानी एनसीटीई बशर्ते उन्होंने ग्रेजुएशन लेवल पर वनस्पति विज्ञान और प्राणी विज्ञान का अध्ययन किया हो और इसके साथ ही साथ उन्हें पाँच वर्ष का अनुभव भी हो। ऐसे मेरे मित्रों को सीनियर टीचर से स्कूल लेक्चरर में चुना जाएगा। इसके साथ ही साथ दोस्तों, शिक्षा विभाग ने यह भी कहा है कि ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने तीन आठ दो हज़ार इक्कीस से पहले ही स्नातक स्तर से भिन्न विषय में पीजी डिग्री प्राप्त की हो तो उन पर भी पदोन्नति यानी प्रमोशन के लिए विचार किया जाएगा, उनका भी प्रमोशन हो सकता है। लेकिन मेरे जिन मित्रों की पीजी तीन आठ दो हज़ार इक्कीस के बाद की है, उनके ऊपर ये सभी शर्तें लागू होंगी। आइए चलते हैं अपने नेक्स्ट अपडेट पर। दोस्तों, प्राध्यापक ड्राइंग के लिए 100 प्रतिशत सीटें सीधी भर्ती से भरी जाएंगी। दोस्तों, ड्राइंग में इन्होंने पीजी प्लस चार या पाँच साल का डिप्लोमा मांगा है। आइए चलते हैं नेक्स्ट अपडेट पर। दोस्तों, प्राध्यापक कृषि में सौ की सौ प्रतिशत सीटें सीधी भर्ती से भरी जाएंगी। दोस्तों, इसमें भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी विश्वविद्यालय से कृषि अथवा उद्यान कृषि में चार वर्ष की ग्रेजुएशन डिग्री और भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी विश्वविद्यालय से कृषि उद्यान कृषि के सुसंगत विषयों में पीजी के साथ शिक्षा में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त डिग्री या डिप्लोमा। दोस्तों, कृषि और बायोलॉजी दोनों के फर्स्ट ग्रेड लेक्चरर की योग्यताएं समान हैं। दोस्तों, इनमें कुछ बदलाव नहीं किया गया है। आइए चलते हैं प्राध्यापक विशेष शिक्षा पर। दोस्तों, स्पेशल एजुकेशन टीचर में 50 प्रतिशत सीटें सीधी भर्ती से और 50 प्रतिशत पदोन्नति से भरी जाएंगी। इसमें जैसा कि आप देख रहे हैं, इनके द्वारा दी गई योग्यता है पीजी अंग्रेजी, हिंदी, इतिहास, राजनीति विज्ञान, समाजशास्त्र, संगीत अथवा बीएड, ये सभी विशेष शिक्षा से होनी चाहिए। और वैसे भी दोस्तों, विशेष शिक्षा में ये लोग विशेष शिक्षा वालों का ही चयन करते हैं। आइए आगे देखते हैं कि इन्होंने किस किस नियम में कौन कौन सा बदलाव किया है। दोस्तों, एक बात और मैं आपको बताना चाहूँगी कि सिर्फ कृषि और बायोलॉजी में ही ये चेंज किया गया है। बाकी कोई भी स्टूडेंट जिसने बीएससी या बीकॉम किया है वो MA pol science, MA history, MA Hindi, MA geography या फिर और भी किसी भी सब्जेक्ट से एमए करके स्कूल लेक्चरर के लिए एलिजिबल हो सकता है। आइए अब चलते हैं अपनी सबसे महत्वपूर्ण अपडेट पर।
दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, सामान्य अध्ययन की मद संख्या पाँच में विद्यमान अभिव्यक्ति शैक्षिक प्रबंधन के स्थान पर अभिव्यक्ति शैक्षिक मनोविज्ञान शैक्षिक प्रबंधन स्थापित की जाएगी। दोस्तों, फर्स्ट ग्रेड के फर्स्ट पेपर में शैक्षिक प्रबंधन के स्थान पर शैक्षिक मनोविज्ञान शैक्षिक प्रबंधन विषय दिया जाएगा। यानी दोस्तों, शैक्षिक मनोविज्ञान जो पेपर टू में दिया जाता था एटी मार्क्स का, उसे वहाँ से हटाकर फर्स्ट पेपर में रखा गया है। तो अब कवायद एक यह भी बन रही है दोस्तों, जैसे हमारा फर्स्ट जो पेपर है उसमें सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस आते हैं, जो सेकंड पेपर है उसमें वन फिफ्टी क्वेश्चंस आते हैं। दोस्तों, इसमें जो सेकंड पेपर है वो पूरा ही आपका सब्जेक्ट का रखा जाएगा, इस यानी इसमें सारे वन फिफ्टी क्वेश्चंस सब्जेक्ट से रिलेटेड होंगे। इसमें हो सकता है कुछ कोर्स बढ़ाया जाए, इसकी काफ़ी संभावनाएं हैं कि कुछ एक नए टॉपिक्स इसमें ऐड किए जाएंगे। इसके अलावा जो फर्स्ट पेपर में सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस आ रहे हैं उसके साथ साथ आपको इसकी पूरी संभावना है कि नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस इसमें ऐड करके इसे सौ क्वेश्चंस यानी दो सौ नंबर का बनाया जाए। यानी अब फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड दोनों पेपर ही, फर्स्ट पेपर इसमें 200 नंबर का और सेकंड पेपर इसमें 300 नंबर का, यानी टोटल 500 नंबर के दोनों पेपर होंगे, जैसा कि सेकंड ग्रेड में किया जाता है। तो आप इसे पूरा ध्यान से समझिए कि अब एजुकेशनल साइकोलॉजी आपके सेकंड पेपर का पार्ट नहीं है, वो आपके फर्स्ट पेपर में ही डाल दी जाएगी। यह एक मेरी गैस है कि 75 क्वेश्चंस की बजाय अब बढ़ाकर 100 क्वेश्चंस किए जाएंगे। आइए चलते हैं अपनी नेक्स्ट अपडेट पर, जो कि है सेकंड ग्रेड भर्ती को लेकर। दोस्तों, सेकंड ग्रेड भर्ती में क्रम संख्या 6 में विद्यमान अभिव्यक्ति प्रत्येक प्रश्न पत्र के लिए हटाई जाएगी। क्रम संख्या 5 में विद्यमान अभिव्यक्ति प्रत्येक प्रश्न पत्र के लिए हटाई जाएगी। यानी दोस्तों, यहाँ आपको मैं सिंपल शब्दों में बताऊं, 2021 में जो परिवर्तन किया गया था दोस्तों, उसके अनुसार 40% मार्क्स आपको फर्स्ट पेपर में और सेकंड पेपर में भी 40% मार्क्स आपको लाने आवश्यक थे, लेकिन अब यह बात फिर से हटा दी गई है। यानी आपको फर्स्ट और सेकंड दोनों पेपर में मिलाकर आपको 40% मार्क्स लेकर आने हैं। यानी जहाँ पर पहले 200 प्लस 300 दोनों पेपरों में 40-40% मार्क्स अलग से लाने होते थे, वहीं अब 500 के 40% यानी टोटल आपको 200 नंबर लाने आवश्यक हैं।
अब दोनों पेपरों में अलग अलग से 40 परसेंट लाने वाले नियम को हटा दिया गया है। इसके साथ ही साथ दोस्तों, आप ये भी ध्यान रखिएगा कि यह सेकंड ग्रेड में किया गया है और लेकिन फर्स्ट ग्रेड में इस नियम को जस का तस रखा गया है। वहाँ पे दोनों पेपरों में 40 परसेंट नंबर अलग से लाना आवश्यक है। आइए देखते हैं कि अब इन्होंने और क्या बदलाव किया है। दोस्तों, इसके साथ ही साथ प्राध्यापक शारीरिक शिक्षा, वरिष्ठ शारीरिक शिक्षा और शारीरिक शिक्षा अध्यापक के पदों के लिए प्रतियोगी परीक्षा की स्कीम और पाठ्य विवरण के अधीन अभिव्यक्ति प्रत्येक प्रश्न के लिए हटाई जाएगी। यानी दोस्तों, PTI first grade, second grade और थर्ड ग्रेड में से जो 40 परसेंट वाला नियम था कि दोनों पेपरों में होना चाहिए, वो इसमें से भी हटा दिया गया है। यानी इसमें भी दोनों पेपरों को मिलाकर आपको 40 परसेंट अंक कम से कम अवश्य लाने हैं। आइए देखते हैं कि और कौन से विषय में ऐसा चेंज किया गया है। दोस्तों, पुस्तकालय अध्यक्ष सेकंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड के लिए भी प्रत्येक प्रश्न पत्र के लिए वाली अभिव्यक्ति हटाई जाएगी, यानी सेकंड और थर्ड ग्रेड लाइब्रेरियन में भी 40 परसेंट प्रत्येक प्रश्न पत्र वाला क्राइटेरिया हटाया गया है। इसके अलावा प्रयोगशाला सहायक पदों के लिए भी 40 परसेंट वाला क्राइटेरिया, जिसमें दोनों पेपरों में अलग अलग 40 परसेंट लाने थे, वह हटाया गया है। इसके साथ साथ दोस्तों, वरिष्ठ कंप्यूटर अनुदेशक में भी यह क्राइटेरिया हटाया गया है। तो आइए अब बात कर लेते हैं कि कौन कौन से प्रश्न पत्र में यह क्राइटेरिया हटाया गया है। दोस्तों, सबसे पहले तो सेकंड ग्रेड से हटाया गया है। उसके अलावा पीटीआई फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ग्रेड तीनों से हटाया गया है। इसके अलावा लाइब्रेरियन से हटाया गया है और कंप्यूटर अनुदेशक, प्रयोगशाला सहायक से भी दोस्तों प्रत्येक प्रश्न पत्र में अलग से 40 परसेंट लाने वाला क्राइटेरिया हटाया गया है। इसके साथ साथ दोस्तों, कंप्यूटर अनुदेशक से भी यह क्राइटेरिया हटाया गया है। दोस्तों, सेकंड ग्रेड कंप्यूटर अनुदेशक में न्यूनतम अर्हक अंक 40 परसेंट होंगे, परंतु अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के अभ्यर्थियों के लिए उपरोक्त नियत प्रतिशत को पाँच प्रतिशत तक कम रखा जाएगा। दोस्तों, लाइब्रेरी में जो 40 परसेंट वाला क्राइटेरिया हटाया गया है दोनों प्रश्न पत्रों से, वह तो हटाया ही गया है। अब आपको दोनों प्रश्न पत्रों में मिलाकर 40 परसेंट कम से कम लाने हैं। इसके अलावा दोस्तों, इसके सिलेबस में भी कुछ चेंज किया गया है जो आप यहाँ पर अच्छे से देख सकते हैं। दोस्तों, इसमें विश्व और भारत का सामान्य ज्ञान हटाया गया है। इसके अलावा उनकी विशेषताएं C E D C U D C के स्थान पर अभिव्यक्ति, उनकी विशेषताएं C C D D C U D C यह आपके सिलेबस में रखी जाएंगी। दोस्तों, इसके साथ ही साथ शिक्षा मनोविज्ञान को इसमें से हटा दिया गया है पूरी तरीके से। यह आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण बात है दोस्तों कि लाइब्रेरियन से साइकोलॉजी को पूरी तरीके से हटा दिया गया है। तो मेरे लाइब्रेरी वाले दोस्त इसे अवश्य ध्यान रखें। इसके साथ ही साथ मैं आपको एक बार फिर से रिमाइंड करवा देती हूँ कि कृषि और बायोलॉजी में यूजी और पीजी के रूल सेम हैं तथा आपके फर्स्ट ग्रेड में शिक्षा मनोविज्ञान को सेकंड पेपर से हटाकर फर्स्ट पेपर में रखा गया है और उसमें जो 40% वाला क्राइटेरिया है, यानी आपको फर्स्ट पेपर में और सेकंड पेपर में दोनों पेपरों में अलग-अलग 40% मार्क्स लाने अनिवार्य हैं। यदि हम सेकंड ग्रेड की बात करें तो दोस्तों उसमें फर्स्ट और सेकंड दोनों पेपरों में मिलाकर आपको 40% लाने हैं। उसमें यह क्राइटेरिया हटा दिया गया है कि दोनों पेपरों में आपके अलग-अलग से 40% मार्क्स होने चाहिए। दोस्तों, सेकंड ग्रेड के साथ साथ PTI के फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीनों ग्रेडों में, लाइब्रेरियन सेकंड और थर्ड ग्रेड में, लैब असिस्टेंट में और कंप्यूटर अनुदेशक में, इन सभी में अलग-अलग प्रश्न पत्रों में आपको 40% लाने की अनिवार्यता नहीं रही है। अब आप इन इसके दोनों पेपरों में मिलाकर 40% ला सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों लाइब्रेरियन में आपके विश्व और भारत का सामान्य ज्ञान हटाया गया है और साथ ही साथ आपके शिक्षा मनोविज्ञान को भी पूरी तरीके से हटा दिया गया है। तो यह थे कुछ चेंजेस जो राजस्थान सरकार कार्मिक विभाग ने कल जारी किए हैं। आशा करती हूँ कि आपको यह नियम अच्छे से समझ आ गए होंगे। यदि आपको इसमें कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, आपको आपके कमेंट का जवाब अवश्य मिलेगा। मैं आशा करती हूँ कि आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा। इसी प्रकार की अन्य महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए मेरे चैनल learning 24x7 को आज ही सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching, bye bye.